अच्छा दोस्त देखो विश्व कपकला कही न कहीं लीग स्टेज का आदा फेस खतम हो चुक है आदे फेस के बाद कहीं न कहीं आप यह बोल रहे हो कि यार बड़े वन साइड़ेड मैच हो रहे हैं क्लोज कॉंटेस नहीं हो रहे हैं पिछले दो दिन में जो हो रहा है शायद आपकी सोच थोड़ी बदली होगी और अगर आप सोच रहे हो यार मेरा विश्व कपका सबसे बहतरी मुकाबला कौन है तो फिर दोस्त अब तो बात पकी है आउस्ट्रेलिया बनाम यहां पर आउस्ट्रेलिया ने जीत अपने नाम करी जिस्ट बाइद बेरिस्ट और माजिन बहुत टाइम तक लग रहा था कि कही ना कहीं न्यूजीलेंड चेस कर लेगी और आगे जो समी फाइनल का रास्ता है वो तो ही आउस्ट्रेलिया ने कहीं ना कहीं आप कह सकते हो टै कर रहे हैं और वो जो चार की जो गाड़ी है ना टॉप चार की गाड़ी अब आगे बढ़ रही है आप देख रहे हैं ESPN क्रिकन 4 मैच्टे हिंदी जह हमारे साथ आज स्टूडियो में एक नहीं दो एक्सपर्ट तीब दासगपता चेतेश्वर पुझारा बनता भी एस और करके रखा था तो पूरे मैच में वो गेम में था रं रेट में वी अल्मोस्ट साथ में थे साथ रन अल्मोस्ट हर बना रहे थे तो कहीं जहों मैच में पीछे नहीं थे 40 वे ओब क्या आसपास कहीं pok Miright गवा आई वह थोड़ा उनको भारी बड़ जा बट्धा ऑ तो पूरा मैच इतना इंट्रेस्टिंग था कि कोई भी सिचुएशन पर आप ऐसा नहीं कह सकते कि न्यूजिलेंड यह में वाश्टिंग निशम के विकट के बाद थोड़ा लगा कि आउस्ट्रेलिया अब लगता है उस्ट्रेलिया जीते हिए लिए कि आखरी बॉल में छे निशीलेंड ने बले बाजी करी, I think it was batters day दोनों टीम ने बहुत बढ़िया बले बाजी कि रहा है सब मैं तो यह कह रहू हूं मतलब छलो उनके dressing room में तो नहीं जाएंगे पर आपर आपर कोई भी टीम नहीं हारी है यहाँ पर actually मैं cricket की जीत हूं मैं नूजजिलेंड के जैसे न्यूजिलेंड खेलती भी है, even though 309 बहुत बड़ा रंशीज होता है, but the good part is there always there's this process जो हम जानते हैं न्यूजिलेंड फॉलो करती है, एक strategy, एक plan, कई मरतबा होता है कि opposition ऐसे मामलों में जाते हैं, कहते हैं कि भी अख खुल के खेलते हैं, अचानक after 20-25 hours, you realize नहीं है, we are on track, but like Pooji said, शुरुवाद से there was a plan in place, they were keeping track which required run rate, मेरे काल से highest ever, जो run rate गया था, मेरे काल से 9.30, उसके उपर कभी the ball and hit the ball types, there was a planning behind it, there was strategy behind it, तो वो देख के अच्छा लगा, और obviously, I mean, New Zealand, you can never count them out here. चैदिश्व रचन रविंदरन, what a player, in a losing cause, एक होता है, हम लोग बात करे थे कि अच्छा player है, दिख रहा है कि बड़ा तगड़ा player है, एक होता है कि यार ये बंदा ना खाएगा, विश्व क्रिकेट को खाएगा आने वाले कुछ सालों तक, वैसा player लग रहा है, बिल्कुल, और सिर्फ तेई साल के, देखिए, जिस तरह से उन्हों आज maturity दिखाई, क्योंकि एक तेई साल का player, जब आप बड़ maturity थी उनमें, और जो देखने वाली बात ये थी कि क्रिकेटिंग शॉट्स के लिए, देखिए, आप जब चेज कर रहे है बड़ा टोटल तो, रहतीब भाई बता रहे थे कि you, sometimes you try playing too many shots, आप बहुत ज्यादा shots केलते हो और वहाँ पर wicket गवा देते हो, but उन्होंने strike rotate करी, जबी भी ball उनकी range में आई, तभी उन्होंने shots मारे, वो उनके control में थे, मतलब ball उनकी range में था और जो shots केले, वो बहुत ही control shots लग रहे थे, और मैं काफी time से कहता है रहा हूँ कि अगर आपको chase करना है तो आपके पास एक tempo होना चाहिए, जो आजकल टीमें नहीं दिखा पा है, जो match वो जीते नहीं है, बट chase कैसे करना, वो उन्होंने सिखाया है अज अग्रेजी में कहते है, there is madness, but there has to be a method to your madness, but the good part about this run chase or failed run chase, as we are, you want to explain this, there was no madness about it, it was very strategic, very, you know, चल रहा है, चल रहा है, you know exactly कैसे चल रहा है, कभी देखके लगा नहीं कि यह थे 289 run chase हो रहा है, देखके लगा रहा है, नॉर्मल 280-320 run chase हो रहा है, so that is where I think a lot of team has to learn from New Zealand, how they break down process पूरा अपना, चोटे-चोटे मेरे खाल से targets में, it's unbelievable कि वो किस तरीके से situations को handle करते हैं, and I think like Pooji said, it's a great example to learn किया है, अब बड़े run chase भी, control में रखके chase कर सकते हैं, आसे नहीं प तो यह जतना उनका batting depth है, अनुर्मस्ट टीम के पास उतना ही batting depth है, 8-9, almost everyone has that kind of depth, so it's just unbelievable Nisham sahab ने पिछले World Cup के बाद tweet किया था, जी छोड़ दो, there was a cheeky this thing, take a baking, आप कौन सा tweet करेंगे, because very nearly, someone who's come under a lot of criticism, comes under a lot of criticism sometimes, कि मतलब, आप इनको team में कैसे ला रहे हो, किस ले ला रहे हो, मैं समझ मनिया रहा है, इनका actual role का है, थोड़ी गेंदबाजी करते हैं, थोड़ी बल अल्मोस्ट, अल्मोस्ट का रहा है, अर्जुन आप अगर New Zealand के team उठा के देखलो limited overs, you'll always find plays like this, कि जो 6-7 पे 8 पे batting करते हैं, फिर बीच में 5-6 over भी डाल देते हैं, it's nothing new, please understand कि वहां पे उतना talent pool नहीं है, so I think the greatest strength उनका यह है कि जो भी limited है, they try and maximize that talent pool, और यह कोई नही बात नहीं आप उठा के देख लो, 80-90 के दशक से आपको लासन और ऐसे बहुत Chris Harris, ऐसे बहुत player मिल जाएंगे, जो वो 6-7 पे आके batting कर लेते हैं, थोड़ा बहुत, फिर 6-7 over भी डाल देते हैं, अच्छा दिन होगा तो 10 over डाल देंगे, so I don't think this is anything different New Zealand के नजरी से, और आपको ऐसे player चाहिए, मेरे हिसाब से आपको एक नीशम जैसे player चाहिए, जो number 7 पे अच्छी बल्ले बाजी कर सके, क्योंकि वो power player है, देखे, आप उसको all-rounder की तरह से देखेंगे, तो शायद उतने अच्छे all-rounder नहीं है, बट New Zealand को उनको batsman की तरह देखना होगा, batsman जो गेंद डाल सकता है, और उनका रोल bowling में normally देखा जाये, तो वो over 10 से लेके over 40 के बीच में डालते है, आज उनको death hose में डालना पड़ा, क्योंकि एक bowler shot थे, injury की बज़े से, बट देखे, वो एक power player है, और उनका रोल important है New Zealand टीम के लिए, और आगे जाके, मुझे लग रहा है कि ये playing 11 में रहेंगे, क्योंकि उनका जैसे ये match में प्रेदरशन रहा, और देखे अभी there is a possibility के team Saudi वापस team में आएंगे injury की वज़े से, तो वहाँ पर आपको एक गेंदबाज का और option मिलता है, अगर नीशम खेलते है, तो अगर तीन या चार over भी डालने पड़े बीच मे हैं, तो उनके पास वो टैलेंट है कि वो गेंदबाजी भी कर सकते हैं, हम लोग romanticize अभी करते हैं heroic performances को, कि मतलब नहीं ले पाए लेकिन तखड़े performances, लेकिन अक्सर इन बड़े मुकाबलों को तैय किया था है उन छोटे moments, आखरी over और वो जो आपकी fielding sales हो, जाए Maxwell साब हो, यह Labushain सार, Maxwell का तो हमें लग रहा था हम चला रहे हैं चौका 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 भाई साब आगे वहाँ पे Spider-Man कितना भाही Labushain भी आगे कहीं से, चोटी-चोटी चीज है, that make the big difference, 100% जो one-percenters हम कहते हैं, end of the day वही होता है कि जो champion teams या teams जो जीते हैं regularly, they will do those चोटी-चोटी चीज़े better over a period of time as compared to some of the inconsistent teams, और वह उस्ट्रेलिया देखे शुरुबाद अच्छा नही रहा, but you know why Australia is a champion side, अभी आरहा है तीरे-दीरे गाड़ी पट्री पे पट्री से बहुत आगे रहे हैं, पट्री से बहुत आगे रहे हैं, बुले ट्र अगे रहे हैं, और दिखिए, Australia की feeling आज जो है, वो उसी की बज़े से match जीते हैं, वो कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि सिर्फ 5 रन से match जीते हैं, अगर एक दो बिस, मतलब जो brilliant feeling हुई, अगर वो नहीं होती, तो कही ना कही वो match हार भी सकते हैं, बट New Zealand की feeling आज थोड़ी सी concern थी, क्योंकि थोड़े catches आज drop की है, जो New Zealand team normally नहीं करती है, और वहाँ पर मुझे लगा कि कही ना कहीं अगर वो catches पकड़ लेते, तो शायद Australia को 20-30 run कम में रिस्ट्रिक्ट कर सकते थे, 380 की जगा पे, शायद 370 run होते, तो शायद New Zealand cheese भी कर सकते हैं, कि मतलब हम यह कह रह रहे हो, वो भी matter करता है, flat pitch, चोटी boundary, और spinner का इतना बड़ा रोल नहीं, देखिए, spinner को अगर जब मार पड़ती है, तो आपके पास option नहीं रहता है, क्योंकि मिडल ओर में अगर देखा जाए, दोनों इनिंग में, तो मिडल ओर में भी कहीं बोलर्स रिस्ट्रिक नहीं कर और गेंदबाजी की बात करें, तो देखिए, दोनों टीम के बोलर्स की बात करें, तो सब की economy ग्लेन फिलिप्स को छोड़के 6 से ज्यादा रन की है, और वो अच्छी bowling है, और जो खराब bowling हुई है, वहाँ पर economy rate 10 का है, तो खराब 10 का वो बहुत ही खराब होता है one day format में, को ज्यादा मैचेज में नहीं देखने को मिलता है, बट यहाँ पर देखने मिला, पिल्कुल जी भही अब ऐस्ट्रेलिया की भी बात करनी पड़ेगी, क्योंकि ट्राविस हेड्ट सर, मतलब आप ऐसी को पर क्या है, यह क्या comeback है, आएं तो मतलब सीधी, गाड़ी पकड़ी था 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 और दखा दिया क्यों एक कॉंदा था कॉंबनेशन इसके पीछे ऑस्ट्रेलिया मतलब चाहे कुछ भी हो जाये, कब भी आए इस कॉंबनेशन को डालो अगर आप सोचे तो लॉजिकली काफी चीजे आप यह सोचेंगे कि लेफ्ट-हेंडर ट्राविस एड बीच में खेल सकते हैं, मिच मार्श ओपन कर रहे हैं, हाली में रन भी बना रहे हैं, यह विजे और रहे हैं, आप सबस्क्राविस एडर बीच में एड़ी आपाशा हैं मिच में फॉल ऐडर बीच में चारवज पर बीच में आप यह सोचेंगे वहां पर आप आप यह लिखाया दू नगरी अजम्ट ब्राव्श यह अट ऑना शुरू एडवरे लेदें वहां इ इसा प्रदेशन करते आ रहे हैं इसलिए एक ब्रेक था एक मैने तक वो क्रिकेट नहीं खेला है इंजरी से आ रहे थे और इंजरी में से आने के बाद एज बैट्समें इतनी अच्छी बल्ले बाजी करना वो जो प्लेयर बहुत अच्छे फॉर्म में हैं जिस तरह से वो अप पॉजिटिव अप्रोच के साथ खेलना और स्पिनर्स को इतने कंविंसिंगली छक्के मारना वो आसान नहीं होता है क्योंकि मिच सैंटनर को उन्होंने जिस तरह से आज जैसे ही वो गेंदबाजी में आया है उनको चक्के मारना चालू किया ज्यादा बल्ले बाज उनको ऐ आज मज़ा आगया है जहां भी देखो मज़ा आया चे तेश्वर दीप थैंकी सो मच वो जोनिंग अस ओन देशो भाई अभी तो शुरुआत हुए दोस्त और स्ट्रेलिया ने गाड़ी पगड़ लिया फूल स्टीम अहेड आप देख रहें से एस्पन क्रिकन फो मैच डे दिंड हुए ले भी